जय श्रीमन नारायण। आप सभी दर्शकों को एक महत्वपूर्ण जानकारी दे रहा हूं। श्राद्ध पक्ष में जिनकी भी कुंडली में पितृदोष है या वंश की वृद्धि नहीं हो रही है, संतान की प्राप्ति नहीं हो रही है, बहुत दुखमय जीवन व्यतीत हो रहा है, रोग छोड़ ही नहीं रहा है, प्रत्येक दिन रोग बढ़ते चला जा रहा है, और आपके घर में अगर बहुत सारी बाधाएं और शांति आ रही है तो ध्यान रखिए आपके घर में, आपके यहाँ आपके पितृदेवता नारुष्ट होने के कारण, वो प्रेतत्व योनि में भटकने के कारण आपके घर में इतनी बाधाएं आ रही है। और दूसरी बात, ये ध्यान देने योग्य है, आज जो मैं बातें बता रहा हूं यह कोई भी आपको नहीं बताएंगे। अगर आपके घर में अकाल मृत्यु हो रही है, आप अपने पूर्ण आयु का भोग नहीं कर पा रहे हैं, बहुत कम समय में ही इस पृथ्वी को छोड़ करके धराधाम की ओर चला जा रहे हैं, वैकुंठ में आपको आपके पितरों को स्थान प्राप्त नहीं हो पा रहा है, तो आप आज ही जो इस उपाय को मैं बता रहा हूं, श्राद्ध पक्ष 2 सितंबर से लेकर के 17 सितंबर तक चलेगा, जो साल में मात्र 15 दिनों के लिए आता है। और यह विशेष करके इतना पवित्र और पावन मास है पितरों को प्रसन्न करने के लिए। जो अगर पितृ नारुष्ट हैं या प्रेतत्व योनि में भटक रहे हैं, बहुत सारे अकाल मृत्यु हो रही है आपके घर में, एक गए नहीं कि फिर दूसरा का नंबर लग जाता है, तो ऐसे लोग इस श्राद्ध पक्ष में गया धाम जाएं, क्योंकि कहा गया है जितने भी सारे तीर्थ हैं वह सारे तीर्थ सारे देवी देवताओं का पूजन होता है, लेकिन पूरे तीर्थों में मात्र गया एक ऐसा तीर्थ है जहां पितरों की मोक्ष की प्राप्ति के लिए पूजा की जाती है। सिर्फ पितरों का पूजन होता है और वहां अपने आप में प्रत्येक दिन सिद्ध मुहूर्त है। और विशेष करके वहां पुरुष के साथ साथ महिलाएं भी श्राद्ध कर सकती है। आपको जान के आश्चर्यचकित होंगे कि उस गया में भगवान मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम भी अपने पिता राजा दशरथ का श्राद्ध करने पत्नी के संग गए थे। और एक छोटा सा वहां घटना घटी, मैं उसके बारे में बता दे रहा हूं आपको। भगवान श्री राम जब वहां गए अपने पिता का श्राद्ध करने, तो वहां एक फल्गु नदी है, जिसको भगवान श्री राम ने श्राप दिया, गौ को श्राप दिया, ब्राह्मण को श्राप दिया, और वहां एक वट वृक्ष आज भी विद्यमान है जिसको अक्षय वट कहा जाता है, उसको भगवान श्री राम ने आशीर्वाद दिया। क्यों? कारण क्या था? जब भगवान श्री राम अपने पिता का श्राद्ध करने फल्गु नदी के तट पर पहुंचे तो वहां ब्राह्मणों ने देखा कि बहुत सारी सामग्री है। लोगों ने, ब्राह्मणों ने सोचा कहीं दूसरा कोई ना आ जाए, दूसरा कोई करा लेगा तो वो धन लेकर के चला जाएगा। इसलिए भगवान श्री राम से कहा कि मुहूर्त निकला जा रहा है, जल्दी से श्राद्ध कर लीजिए। भगवान श्री राम ने कहा कि थोड़ा सामान रह रहा है, हम सामान लेकर के बाजार से आते हैं। मां सीता को अकेले छोड़ दिया। वहां पे ब्राह्मणों ने बहुत उनको, मां सीता को कहा कि मुहूर्त निकला जा रहा है, जल्दी श्राद्ध करो, फिर श्राद्ध करने से कोई फायदा नहीं होगा। मां सीता को इतना बेबस कर दिया कि मां सीता ने खुद ही श्राद्ध करने के लिए तत्पर हो गई और ब्राह्मणों ने उनसे श्राद्ध करवा दिया, बालू का पिंड दिलवाया। चावल के आटा नहीं थे तो वहीं फल्गु नदी के बालू का पिंड बनवाया और राजा दशरथ के नाम से पिंड दिलवा दिया। और उस समय गया जी में जो पितृ होते थे उनका हाथ निकलता था और वो हाथ में अपने दिए हुए वंशजों के पिंड को अपने हाथ में लेते थे। राजा दशरथ जी का हाथ निकला और पिंड को ग्रहण किया। तब तक भगवान श्री राम भी आ गए और वो जितना सामग्री था उससे दुगना सामान लेकर के आ गए। तो जब श्राद्ध हो गई, पिंड पड़ गया, तो गौग्रास भी निकाला गया, ब्राह्मणों को भी दिया गया, नदियों में भी प्रवाहित किया गया। लेकिन जब भगवान श्री राम सामान लेकर के आए तो फिर आश्चर्यचकित हो गए ब्राह्मण और गौ और नदी कि ये तो फिर सामान आ गया, अब फिर मिलेगा मुझे कुछ। तो भगवान श्री राम ने कहा कि चलिए श्राद्ध प्रारंभ कीजिए। मां सीता ने कहा कि श्राद्ध तो हो गया, अब ब्राह्मणों, आप ब्राह्मण से पूछ लीजिए। ब्राह्मण ने कहा, उसने उनको लालच आ गई सामान देख करके, उन्होंने कहा अभी नहीं हुआ। बोले ब्राह्मण झूठ बोल रहे हैं, आप गाय से पूछिए। गाय से भी पूछा गया, गाय भी लोभवश लालचवश उसने भी कहा कि श्राद्ध नहीं हुआ। नदी ने भी लोभ लालचवश कहा कि श्राद्ध नहीं हुआ। लेकिन वट वृक्ष जिसको आज अक्षय वट कहा जाता है, उसने कहा कि श्राद्ध हो गया। उसी समय मां सीता ने ब्राह्मण को गाय को और नदी को तीनों को श्राप दिया। ब्राह्मण को कहा कि सदैव दरिद्र रहोगे, गौ को कहे कि कलयुग में तुम विष्ठा खाओगी, और फल्गु नदी को कहे कि तुम्हारे अंदर कभी जल नहीं रहेगा। तो ये आज भी वह प्रमाण देखने को मिलेगा आपको गया में। और अक्षय वट को आशीर्वाद दिया गया कि चाहे कितना भी पतझड़ क्यों ना आए, तुम्हारा एक भी पत्ता सूखेगा नहीं, एक भी पत्ता पीला नहीं होगा। आप आज उस चमत्कार को आज भी जाकर के देख सकते हैं गया जी में। अक्षय वट का सारे पत्ते हरे मिलेंगे, एक भी पत्ता में आपको एक छेद नहीं मिलेगा। और जब श्राद्ध की पूर्णता दिवस होती है तो उसी अक्षय वट पे सैयादान होता है, भगवान नारायण का सैयादान वहीं पे किया जाता है और वहीं से पितरों को मोक्ष की प्राप्ति होती है, वैकुंठ लोक में प्राप्त होते। और यहाँ तक कि अगर आपके पितृदेवता प्रेतत्व योनि में भटक रहे हैं, आपके घर में अकाल मृत्यु बढ़ती ही चली जा रही है, पूर्ण आयु का भोग कोई नहीं कर पा रहा है, तो आप सबसे विनम्र निवेदन है कि बिना देर किए हुए इस साल श्राद्ध पक्ष में आप गया धाम जाकर के और विद्वान ब्राह्मणों के द्वारा 16 दिनों का जो श्राद्ध होता है वह 16 दिन का भी होता है, 3 दिन का भी होता है, 7 दिन का भी होता है, 10 दिनों का भी होता है, जो आपकी यथाशक्ति जितना आपका हो सके। और यहाँ तक कहा गया है कि अगर आपके पास कोई सामर्थ्य नहीं है तो आप गया भूमि में, सिर्फ गया क्षेत्र में आप चले जाएं और अपने पितरों का ध्यान कर लें, उतने मात्र से आपके पितरों को मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी। तो जो जा सकते हैं, जो श्राद्ध करवा सकते हैं, वो आज ही अपने पितरों के निमित्त इस पितृ पक्ष श्राद्ध पक्ष में अपने पितरों को वैकुंठ लोक की प्राप्ति के लिए, अच्छे स्वर्ग लोक की प्राप्ति के लिए, अपने जीवन में सुख शांति समृद्धि के लिए गया धाम में जाकर के इस श्राद्ध पक्ष में अपने निमित्त, अपने परिवार कल्याणार्थ के निमित्त अपने पितरों का दान करें, तर्पण करें और श्राद्ध करें, उसकी अनंत गुना फल की प्राप्ति होगी। जय श्रीमन नारायण।